दोस्तों आज हम टाटा स्टील को डिस्कस करने वाले हैं। टाटा स्टील से आ रही है बहुत बड़ी अपडेट निकल के, इस अपडेट को डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। टाटा स्टील ने जो फैसला किया उसका क्या बेनिफिट होने वाला है टाटा स्टील को, वो समझेंगे और इसके साथ में कुछ लेटेस्ट टारगेट निकल के आ रहे हैं, उन टारगेट को भी डिस्कस करेंगे। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो आईटीसी लगातार नए कीर्तिमान स्थापित कर रहा है, लगातार तेजी से आगे बढ़ रहा है और आने वाले समय में क्या इसके टारगेट रह सकते हैं और क्या इस समय आईटीसी में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, क्योंकि एक अकेला ये ऐसा स्टॉक है जब बाजार में सारे स्टॉक गिरे थे तब ये अकेला दौड़ रहा था और पिछले एक साल में बहुत ही ज़बरदस्त ये रिटर्न दे चुका है। और इंडिया की ये देखें तो जो मार्केट कैप के मामले में टॉप फाइव में आ चुका है आईटीसी, तो क्या इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। विप्रो लिमिटेड की बात करें तो IT sector का ये धुरंधर खिलाड़ी है जो बायबैक करने जा रहा है, यानी अपनी बोर्ड मीटिंग जो होगी जिसमें रिजल्ट भी डिक्लेयर होगा उसमें शेयर बायबैक करने का अनाउंसमेंट होगा, तो उसके बाद में एक पॉजिटिव माहौल बन सकता है। और आज स्टॉक के अंदर काफ़ी अच्छी तेजी है। पिछले कुछ दिनों से जैसे दूसरे इन्फोसिस वगैरह नीचे आ रहे हैं वैसे यहाँ पे गिरावट की संभावना कम है क्योंकि ऑलरेडी स्टॉक बहुत गिर गया है। एक और स्टॉक को डिस्कस करने वाले जो बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे आपको बोनस देने जा रहे हैं, तो इन सारी बातों को समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। सबसे पहले अगर टाटा स्टील की बात करें तो अभी देख सकते हो कि तीन बजे के आसपास का टाइम है, स्टॉक इस समय एक सौ छह के आसपास है, पॉइंट टू फोर परसेंट की तेजी है। तेजी बड़ी नहीं है क्योंकि बाजार में भी कोई खास तेजी नहीं है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि टाटा स्टील ने किया एक बहुत ही बड़ा अनाउंसमेंट। अब देख सकते हो टाटा स्टील ने सोमवार को कहा है कि उसने जमशेदपुर स्थित अपने संयंत्र के ब्लास्ट फर्नेस में हाइड्रोजन गैस के परीक्षण का शुरुआत कर दी है। कंपनी के जमशेदपुर स्थित संयंत्र में छः ब्लास्ट फर्नेस है। कंपनी ने बयान में कहा है कि टाटा स्टील ने जमशेदपुर में ई ब्लास्ट फर्नेस में चालीस परसेंट जो भी इंजेक्शन प्रणाली है उसमें हाइड्रोजन गैस का इस्तेमाल किया जाएगा और इसकी परीक्षण शुरू कर दिया है। ये दुनिया में पहली बार होगा कि ब्लास्ट फर्नेस में इतनी बड़ी मात्रा में हाइड्रोजन गैस का इस्तेमाल होगा। और अगर हाइड्रोजन गैस के माध्यम से ये इस्तेमाल शुरू हो जाता है और ये इनका जो टेस्टिंग है पूरी तरह से सक्सेस हो जाती है तो आने वाले समय में जो कार्बन है जो उसका जो उत्कर्षण होता है वो बहुत कम हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हो कि तेईस अप्रैल से इसकी परीक्षण की शुरुआत कर दी गई और चार से पाँच दिन ये जारी रहेगा। और बयान में ये कहा गया है कि जो ग्रीन स्टील के निर्माण के लिए ये एक सबसे बड़ा एक जरिया बनेगा और आने वाले समय में कार्बन का उत्सर्जन बहुत ज़्यादा कम हो सकता है और यानी जो पोल्यूशन है वो कम होगा। और कंपनी आने वाले समय में यानी दो हज़ार पैंतालीस तक पूरी तरह जीरो कार्बन पॉलिसी पे जाने वाली है, यानी ग्रीन स्टील का निर्माण करेगी और इसके लिए एक बड़ा ये कदम होने वाला है। तो एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है टाटा स्टील के लिए। और इसके अलावा देखें तो टाटा स्टील ऑलरेडी देखें ग्रीन बॉन्ड्स के माध्यम से इनका जो नीदरलैंड का प्लांट है वहाँ पर भी ग्रीन स्टील का निर्माण शुरू करने जा रहे हैं। तो ये बहुत सारी बातें जो साबित करी है कि आने वाले समय टाटा स्टील एक बड़ा मल्टीबैगर बन सकता है। यहाँ पे देख सकते हो जेपी मॉर्गन ने टाटा स्टील पे ओवरवेट की रेटिंग दी है और जेपी मॉर्गन ने इसका टारगेट एक सौ पचास का मेंटेन किया हुआ है। यहाँ पे देख सकते हो Tata Steel can deliver six to seven percent volume C A G R in two thousand thirty three, यानी दो हज़ार तीस तक के लिए इनका जो सी ए जी आर है वो सिक्स से लेकर सेवन परसेंट तक वृद्धि दिखा सकता है। और इसी वजह से देखें तो ये टारगेट दिया गया जेपी मॉर्गन की तरफ से। एक बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है, जमशेदपुर में अब वहाँ के जो स्थानीय लोग हैं उनको नौकरी के अवसर मिलने वाले हैं। और यहाँ पे देख सकते हो शनिवार को कंपनी ने इसकी तरफ से अब नोटिस जारी कर दिया है और पिछले साल सत्ताईस अक्टूबर दो हज़ार बाईस को बहाली हुई थी, लेकिन झारखंड जनतांत्रिक महासभा द्वारा राज्य सरकार के भर्ती अधिनियम दो हज़ार इक्कीस के स्थानीय उम्मीदवारों की नियुक्ति नहीं होने के मुद्दा उठाए जाने के बाद प्रक, इस प्रक्रिया को रोक दिया गया था। लेकिन अब ये लिखित जो परीक्षा है वो तीस अप्रैल को होगी और उसके बाद में स्थानीय लोगों को रोजगार मिल पाएगा। तो एक बड़ी पहल है यहाँ पर टाटा स्टील की तरफ से। कुल मिला के देख सकते हो टाटा स्टील इस समय खरीदारी के लिए बहुत अच्छा लग रहा है, इसमें निवेश आपको करना चाहिए। और रिजल्ट के बाद मुझे लग रहा है कि एक पॉजिटिव संभावना बनेगी, जो जल्द ही रिजल्ट भी हमारे सामने होने वाला है। चलते हैं विप्रो की तरफ। तीन सौ सतहत्तर स्टॉक इस समय two point six two percent की ज़बरदस्त तेजी देखने को मिल रही है। और आप ये देख सकते हो कि सिर्फ पिछले पाँच दिन में four point seven zero percent की हमने तेजी देखी है। I T index में भले ही दबाव है लेकिन विप्रो कमाल कर रहा है। अब आप देख सकते हो कि विप्रो की तरफ से अनाउंसमेंट किया गया है कि विप्रो जो अपना रिजल्ट है सत्ताईस अप्रैल को अपने क्वार्टर फोर का रिजल्ट पेश करेगी और इसमें उम्मीद की जा रही है कि कंपनी को काफ़ी अच्छा मुनाफा भी हो सकता है और इसी दिन कंपनी बायबैक की घोषणा भी कर सकती है। तो यहाँ पे देखो कंपनी की छब्बीस और सत्ताईस अप्रैल को दो दिन मीटिंग होगी। हमेशा से विप्रो में मीटिंग दो दिन चलती है और रिजल्ट है वो सत्ताईस अप्रैल को डिक्लेयर होगा। और इसके अलावा देखें तो इस बार कंपनी बायबैक का निर्णय लेने जा रही है, यानी अपने शेयर वापस खरीदेगी कंपनी। तो यहाँ पे विप्रो की तरफ से इसका अनाउंसमेंट किया गया है कि विप्रो अपने शेयरों को बायबैक करने जा रही है। और जो सबसे बड़ी बात है कि जब बायबैक कभी कोई कंपनी शेयर करती है तो ये बात समझ में आ जाती है कि इसकी जो प्राइस है वो बहुत ज़्यादा फेयर है, यानी इस प्राइस पे अपने जो प्रमोटर शेयर खरीदना चाहते हैं तो उससे एक पता चलता है कि इस लेवल पे खरीदारी की जा सकती है और ऐसे में इन्वेस्टर भी उसके तरफ इंटरेस्टेड होते हैं, उसकी प्राइस बढ़ने लगती है। जो मार्केट एक्सपर्ट है उनका कहना है कि H C L take, T C S और इन्फोसिस की तरह विप्रो के क्वार्टर फोर में भी नेट प्रॉफिट और रिजर्व में बढ़ने की उम्मीद ज़्यादा दिखाई दे रही है। अगर हम पिछले क्वार्टर थ्री की बात करें तो revenue twenty three point two three thousand crore के आसपास था, जहाँ पे फोर्टीन परसेंट की ईयर ऑन बेसिस पे वृद्धि देखने को मिली थी। Net income three point zero five thousand crore के आसपास थी, जहाँ पे two point eight three percent की ईयर ऑन बेसिस पे हमें वृद्धि देखने को मिली। और net profit margin thirteen point one four percent रहा, जहाँ पे ten point one two percent की हमें ईयर ऑन बेसिस पे गिरावट देखने को मिली थी। तो नेट प्रॉफिट मार्जिन कुछ कम हुआ था लेकिन रिवेन्यू ज़बरदस्त बढ़ा था और लगातार बढ़ रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि विप्रो जो बोनस का बादशाह कहा जाता है और इस समय इसकी प्राइस बहुत नीचे आ चुकी है, लगातार कंपनी अच्छा डिविडेंड देती है, तो विप्रो में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए नजरिया लॉन्ग टर्म का लेके। तो विप्रो और दूसरे I T share भी काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन कम से कम दो से तीन साल का आपको नजरिया रखना चाहिए। अब चलते हैं हम I T C की तरफ। इस समय स्टॉक की प्राइस देख सकते हो फोर हंड्रेड नाइन पर है, पॉइंट वन एट परसेंट की यहाँ पे हमें तेजी देखने को मिली है। I T C ने कमाल किया है, लगातार दौड़ा स्टॉक और अपनी ऑल टाइम हाई पर आया। आप ये देख ही सकते हो कि इसने पिछले एक साल में ही सिक्सटी परसेंट का बम्पर रिटर्न दिया है। यानी एक तरफ तो बाजार में नरमी छाई हुई है, बहुत सारे स्टॉक है जो इस समय लोगों को निगेटिव रिटर्न दे रहे हैं, उसके बावजूद भी I T C ने कमाल किया। टू हंड्रेड फिफ्टी एट के आसपास जो स्टॉक था इस समय चार सौ को पार कर गया।
और आपको पता ही होगा आईटीसी का बिजनेस, कंपनी का मुख्य बिजनेस है वो सिगरेट का बिजनेस है, लेकिन इसके अलावा जो सबसे बड़ा बिजनेस है वो है एफएमसीजी। इंडिया की सेकंड नंबर की एफएमसीजी कंपनी है। लगातार बहुत सारे नए प्रोडक्ट लॉन्च करी है कंपनी, डेयरी प्रोडक्ट भी बना रही है। इसके अलावा आप देखिए रेडी टू कुक के बहुत सारे प्रोडक्ट और रेडी टू ईट के प्रोडक्ट भी कंपनी बना रही है। और आशीर्वाद आटा जो हर घर में आपको दिखाई देगा। इसके अलावा कंपनी का पेपर का बिजनेस है जिसमें क्लासमेट इनकी नोटबुक बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। और आईटीसी की होटल का बिजनेस भी बहुत ज़बरदस्त कमाल कर रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि सारे बिजनेस बहुत अच्छे हैं और जिस तरह से कंपनी ने एक बड़ा एक इतिहास रच दिया है। आईटीसी मार्केट कैप के हिसाब से पूरे शेयर मार्केट में सातवें नंबर की सबसे बड़ी कंपनी बन चुकी है और जल्द ही इन्फोसिस को भी ओवरटेक कर सकती है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि आईटीसी को लेकर चॉइस ब्रोकिंग के सुमित बगड़िया की तरफ से इसमें बाय की कॉल दी गई है। इसका जो टारगेट रखा है वो फोर हंड्रेड थर्टी का है और आपको स्टॉप लॉस लगाना थ्री हंड्रेड नाइन्टी फोर का। सबसे बड़ी बात है कि स्टॉक इस समय बुलिश जोन में आ चुका है, इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है और जिस तरह से तेज़ी से स्टॉक आगे जा रहा है, यानी फोर हंड्रेड ट्वेंटी फाइव और फिर फोर हंड्रेड थर्टी के टारगेट देखने को मिल सकता है। तो जो सबसे बड़ी बात है कि लगातार बहुत सारे ब्रोकरेज हाउस इस समय आईटीसी में खरीदारी की सलाह दे रहे हैं। वैसे आपको पता होगा स्टॉक मैंने आपको लगातार बताया हुआ है, दो तीन साल से कह रहा हूँ। काफ़ी लोग इसके ऊपर मीम्स बनाते थे, मजाक करते थे कि ये स्टॉक कभी नहीं दौड़ेगा, लेकिन अब आप यही बाजार का हीरो साबित हुआ है। यहाँ पे देख सकते हो कि आईटीसी के लिए जो सबसे बड़ी बात है कि इसका जो अभी क्वार्टर फोर की पॉजिटिव रहने की संभावना है, क्योंकि बिजनेस काफ़ी अच्छा बढ़ा है। अगर हम यहाँ पे क्वार्टर थ्री के रिजल्ट की बात करें तो देख सकते हो revenue seventeen point seven thousand rupees के आसपास था, जहाँ पे three point four nine percent की ईयर ऑन बेसिस पे बढ़त देखने को मिली। Net income five point zero one thousand rupees के आसपास रहा, जहाँ पे twenty three point four two percent की ईयर ऑन बेसिस पे बढ़ोतरी देखने को मिली। Net profit margin twenty eight point two eight percent के आसपास रहा, जहाँ पे nineteen point two seven percent की ईयर ऑन बेसिस पे हमें वृद्धि देखने को मिली। तो बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट है और लगातार बेहतर रिजल्ट कंपनी दे रही है। रेवेन्यू प्रॉफिट बढ़ रहा है, बिल्कुल इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, आपके पोर्टफोलियो में ऐसे स्टॉक होने ही चाहिए। अगर आप पिछले इसके चार साल की बात करें तो लगातार आपको रेवेन्यू प्रॉफिट बढ़ता हुआ दिखाई देगा। आप देख सकते हो टू थाउजेंड नाइनटीन में fifty point five four thousand rupees का इनका रेवेन्यू था और twelve point five nine thousand rupees का इनको प्रॉफिट हुआ था, जो लगातार बढ़ते हुए देख सकते हो दो हज़ार बाईस में sixty two point five two thousand rupees तक पहुंच गया इनका रेवेन्यू और fifteen point two four five thousand rupees तक पहुंच गया प्रॉफिट। तो बहुत ही तेज़ी से रेवेन्यू प्रॉफिट बढ़ रहा है। यहाँ पे पिछले दस साल की इसकी बात करें तो देख सकते हो कि सेल्स टेन ईयर के हिसाब से इसका नाइन परसेंट पॉजिटिव था, फाइव ईयर के हिसाब से सेवन परसेंट पॉजिटिव और थ्री ईयर के हिसाब से एट परसेंट पॉजिटिव, लेकिन इस T T M twenty percent positive. तो पिछले दस साल में सबसे शानदार सेल्स इस समय दिखाई देगा। प्रॉफिट ग्रोथ को देखें तो टेन ईयर के हिसाब से टेन परसेंट पॉजिटिव है, जो फाइव ईयर के हिसाब से कम होकर एट परसेंट रह गया और थ्री ईयर के हिसाब से इनका प्रॉफिट ग्रोथ सिक्स परसेंट पे आ गया। यानी आप देख सकते हो कि प्रॉफिट ग्रोथ नीचे आया था, यानी प्रॉफिट में कमी हुई थी, लेकिन इस T T M twenty three percent positive, यानी पिछले दस साल में सबसे शानदार प्रॉफिट दिखाई देगा। तो आप ये देख ही सकते हो कि रेवेन्यू और प्रॉफिट दोनों में ही ज़बरदस्त वृद्धि है। स्टॉक के सी ए जी आर को देखें तो टेन ईयर के हिसाब से सेवन परसेंट पॉजिटिव है, फाइव ईयर के हिसाब से एट परसेंट पॉजिटिव है और अगर हम थ्री ईयर की बात करें तो थर्टी वन परसेंट पॉजिटिव है, लेकिन वन ईयर के हिसाब से फिफ्टी सिक्स परसेंट पॉजिटिव है। तो बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न दिया है पिछले एक साल में स्टॉक ने।
आर ओ ई देखें तो आप देख सकते हो टेन ईयर के हिसाब से ट्वेंटी फाइव परसेंट पॉजिटिव है, फाइव ईयर के हिसाब से twenty three percent positive, three year के हिसाब से देख सकते हो ट्वेंटी फोर परसेंट पॉजिटिव, लेकिन last year twenty five percent positive. तो आर ओ ई में भी ज़बरदस्त इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है। कुल मिला के आंकड़े बहुत अच्छे और ये स्टॉक कमाल कर सकता है। अब हम चलेंगे उस स्टॉक की तरफ जो आपको बहुत ही शानदार बोनस देने जा रहा है। तो यहाँ पे हम बात करें spray king agro equipment limited की, वन हंड्रेड फोर्टी सेवन पर स्टॉक है। स्टॉक लगातार दौड़ा, एक तरह से मल्टी बैगर साबित हुआ। आप देखो पिछले एक साल में five hundred sixty five percent का बम्पर रिटर्न दिया है। ट्वेंटी टू के आसपास जो स्टॉक था इस समय एक सौ सैंतालीस के आसपास है। बात करें सॉरी सिक्स मंथ की तो टू हंड्रेड सिक्सटीन परसेंट का बम्पर रिटर्न दिया स्टॉक ने, यानी लगातार दौड़ा है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि कंपनी टू थ्री के रेशो में बोनस देने जा रही है। इसकी एक्स बोनस डेट है अट्ठाईस चार दो हज़ार तेईस और रिकॉर्ड डेट है तीस चार दो हज़ार तेईस। तो अट्ठाईस तारीख के पहले अगर आपके डीमेट अकाउंट में शेयर आ जाए तो बिल्कुल आपको बोनस मिल सकता है, तो दाव लगाया जा सकता है। लेकिन फ्रेंड कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.